अगर तुम इज़ते चाहते हो, शोहरते चाहते हो, अगर तुम पलंती चाहते हो, अगर तुम रिफातो शान चाहते हो, अगर तुम अल्लह की बारगाह में हजरात बड़ा मरतबा चाहते हो, तो दुनिया के किसी इसान का बंदा बनने की कोशिश मत करो, भलके जिस रबने त दो दुन्य वालों को पता चल जाएगा इज्जत उसे नहीं मिलती जो आना रब कुम लाला कहता है इज्जते उसे मिलती हैं जो सुभान रभी लाला कहता है प्पीर साथ जल्दी से बेदार हो जाए ये मुस्कुरा करके कहिए सुभानला अगले वाले कोने से मैंने आपको थोड़ा सा पीछे क्यों किसका आया है सबब आप समझ गए होंगे जादा समझाने की जरूरत नहीं है अजरा सुनो मुहबत के साथ में अच्छा शुरू करूँ मैं बफ्तुबा भी तो मैंने खुदबा भी नहीं बढ़ा बढ़ा गए खुदबा टाइम बचा दिया गया ये मैंने काम वैसी किया है जैसे कभी कभी बगएर उड़त के आप ज चावलों में ठोंगे लगाना शुरू कर देते हैं होता है ना उड़त नहीं आए होते दाल नहीं आए होती इतने पहले पहले चावला करके उतर जाते हैं तो कुछ लोग वो होते हैं कि दाल आने से पहले ही दो चार लुक में आखाने शुरू कर देते हैं वैसे ही मैंने श खुरास खुफ्ट भूं शुरू करना हूं। आल्लाई टाला आली वस्तलम फी मकाम आखर अखर अगर्णा मताइद दुन्या अलमरावत तुस्तुन आखर अखर। खुदा इम्दाद कुन कभी राफ़ियत के नाम पर लोगों को गुमरा किया जा रहा है लेकिन मैं और आप अजराद अल्लाह का करम है अल्लाह ने मुझे और आप को अजराद फिरके हक में पैदा परमाया है और अजराद फिरके हक में चोद्वी सदी के अंदर अगर हम सबसे जादा किसी का एहसान मानते हैं तो सज्जिदी सरकार आलह हदरत का एहसान मानते हैं और ये हमारा अजराद दिली जजबा कहता है कि तरस जो मौलवी नदुआ से लिया होता है उससे अच्छा तो बरेली का गधा होता है और मिल गया मर के खिलासत मेरा साका दुश्मन हर बुरे शफ्स का अंजाम बुरा होता है और मैं उसे महफिले सरवर से उठा देता हूँ जिसका पैजामा बहुत जादा उठा होता है हमारा Ao ईमान देखो कि खुदा के घर में जो बटन बजाते फिटे हैं फिर उनके पाउँ के वारे नियारे क्या होंगे और यह फिरी वाले हैं तस्भी से देते है फरेद नभी के जोना हुए वो तुमारे क्या होगे हमारा रकिदऑ O ईमान तो यह है अच्छा आप बड़ी तवज्जों से सुनने हैं जितना समझ में ओपर वालों के नहीं आ रहा है उससे कहीं जादा समझ में अजरात रात की आ रहा है मुझे पता है जो नीचे वाले हैं ये यकीन है के नहीं मेरा और आप अज्रा, जी है, तर्म है। का लीजे زादा देर बरदाश्त नहीं करना पड़ेगा। थोड़ी देर आप अज्राथ का अभाब हैं और आपके नाम किया किनाओं तमाम के ताम अपने है। अज़रात इसलिए थोड़ी देर सुन लीजिए महबबतों के साथ में ये मेरा और आप अज़रात का अकीदव और एमान है और जब ये अकीदव और एमान है तो चलो सजिदी सरकार आला हज़रत की जबान में कहते है के तेरे तुकड़ों पे पले गेर की ठोकर पे न डाल आप आप बाह भाँ जबाँ वो मत बानो के जिनके बारे में सजिदी सरकार सजिदी हुदूर्गोसे पाक रजियAllahu ताहला नह ने कहा था जो एल दुनिया होते हैं वो दुनिया के पीछे डोड़ते हैं लेकिन जो अल्लावाले होते हैं उनके कदमों के नीचे दुनिया रहती है किसने कहा? हुजूर गोसे पाक ने कहा अगर तुम दुनिया के अंदर खिटे चले जाओगे कि दुनिया वो है जो तुम्हे हर तरहां से हजरात खेर करके अपने अंदर समेट लेगी दुनिया की मसरूफियाद तुम्हे नमाज से रोकेगी मदर्सों में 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 म क्यों न हो तुम दुनिया वालों को ये बता दोगे कि दुनिया बाद में है और दुनिया को बनाने वाले खुदा की महबब पहले है और जब खुदा की महबब पहले है तो हम दुनिया वालों को बता देगे कि तिजारत बाद में है अल्लह की अबादत पहले है अबाबा नारे तक्बीर नारे रिसालत अल्मा एहले सुन्नत नारे हैजरी नारे हैजरी मसलक आला हजरत जिन्दाबाद जिन्दाबाद तिजारत बाद में है अज़रात अल्लह की अबादत पहले है अब आगे बढ़ करके मैं तुम्हें ये भी तो बता दू जब इंसान हत्य बलूगत को पहुंच जाए वो जबान हो जाए और जबान होने के बाद हफ्रात उसका जिसम उसका साथ देने लगे उसके ताकत उसके साथ देने लगे वो साहीब इश्टितात हो जाए तो साहीब इश्टितात होने के बाद अब दुनिया के काम बाद में है और मुस्तिफा की सुन्नत की अदाएगी पहले है सुन्नत की अदाएगी पहले है पीते रहिए तेरे मैकदे में कमी है क्या जो कमी है जो के तलम में है मुझे पता है कोई वो होता है जो दुनिया के अंदर सफर हज करता है तो रेलगारी से करता है फिलाइज से करता है, हवाई जहाज से करता है, सवारी से करता है उसे जरूरत होती है, मदीना पहुचने के लिए सवारी की लेकिन कोई गरीब वो भी तो होता है अजरात जब वो मदीने का तसवर करता है तो तसवर ही तसवर में मदीने पहुच जाता है आप अज़रात कहेंगे तस्वर ने मदिना कैसे पहुचा दिया मक्का कैसे पहुचा दिया चन्नत अलबकी कैसे पहुचा दिया चन्नत अलमौला कैसे पहुचा दिया हज़रात मीजवल रहमत के करीब कैसे पहुचा दिया खारे सोर में हदरात कैसे पहुचा दिया खारे हिरा में कैसे पहुचा दिया तो भड़ी जिम्मेदारी के साथ दुमें बताना चाहता हूँ लोगों सुनो कोई वो होता है जो सवारी के सर्य मदीना जाता है और कोई वो होता है जो तसव्वर में मदीने जाता है बुचे तुम नहीं चल तेरा सारा तो सामान गया। ऐसारा उसकी बचे चैए है आज तक वह कुवारे हैं और कल को मुलाकात होगी तो सादी शदा जी बेशन बेशन बना मह Remote बना कर द बना माहोल बना कर द लेगा कर द लेगा जी आज तक इनका चेहरा बना देखो पूछ लएजिए, मुफ्ती साफ कहेंगे इमान तो मेकमल निकाह होने के बारे होता है। मैई ने कहा। ì माईने कहा। दुन्या में निकाह तो बहुत होते हैं। शादिया बहुत होती हैं। या रसूल ला दुन्या की शादियों में DEAL किसे बनाए। नमूना किसे बनाए, कौन सी शादी ऐसी है, कि जिसे पढ़ने के बाद में, हमारे हरारत एमानी के अंदर ज्यादती आ जाए, हमारे अंदर जजबे शबीरी पैदा हो जाए, हज़रात हमारा समीर हम से पुकार पुकार करके कहे, किस रास्ते पर तुम चल लहे हो, वो मगली जिस रास्ते को तुमने चोड़ दिया, वो मस्तफा के घुलामों का रास्ता है, अगर आज भी तुम दुनिया के अंदर वाकई सिंदगी गुसारना चाहते हो, तो मगली लोगों की तकलीद करना छोड़ों, और दुनिया वालों को ये बता दो, कि बदल जाए नितामे हर तो आलमाने वाहिद में अगर जित पर कोई आ जाए दिवाना मुहम्मत का। दुनिया वालों को ये बताओ, हम दुनिया वालों के पीछे नहीं है। हम कल भी मुस्तफा के पीछे थे, आज भी मुस्तफा के पीछे है। allah subhanallah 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 자an baka कम कल Bogy मुस्तफपा के पीछे थे हमाज भी मुस्तफपा के पीछें अच्छा। उस कुर्सी वाले का हो जली से subhanallah तुम भी चाय का इंतिजार कर रहे रहे अब क्या करूं मुला नी अमरस्ताब जा हो जी ऐसा है तो बीच में कुछ ने कुछ तो समझाना पड़ेगा रुकना पड़ेगा लेकिन इतना सारूर है अगर तुम्हारी तकदीर की होगी तो तुम्हें मिलेगी नहीं मुखे करीब भी अगर आ जाएगी तब भी मुखे अंदर नहीं जाएगा जी हक है वहाहन है कितने ही कोषिशे अख कर लीजिये और हज्डरात अगर तकदीर में है तो बगेर देखे भी मिल जाएगी अंद्र अब सर्दी का मौसमारा जब गुर्की चाय चलेगी तो कपो से कहां काम चलेगा आपको बता नहीं है जहां गुर्की चाय होती है वहां काम कप से नहीं चलता है वहां बेलों से काम चला करता है वहां बड़े-बड़े मगों से काम चला करता है ये थोड़ा सा बीच में आगई गुफ्तगु जो मैंने आप अजरात को बता दिया या रसूल आल्ला कौन से निकाहों को हम तुरिया के अंदर नमूना बनाए तो मुस्तफाई शाहत परमाते हैं उन निकाहों को नमूना बनाओ जो दोलत की वज़े से किये गए उन निकाहों को नमूना बनाओ जो दीनदारी की वज़े से किये गए बहुत जल्दी गुफ्तू समेटूंगा अजरात ग्यारा बजने वाले हैं और मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक सबाग ग्यारा बजने वाले हैं अच्छा मेरी घड़ी पीछे रह गया जनते इसकी सुष्टी की वज़े वफ्ती ग्राम साब तो नहीं है अल्ला सलामत रखे अजरात सुनिये तवज्जों के साथ 10-20 मिनत और बरदाश्ट कर लीजिए दुनिया में निकाह बहुत हुए हैं बोले साब इस्टेंडिंग में खाना मिला बड़ा अच्छा खाना था रंग भी रंगी किसम के खाने थे तरह तरह के घड़े होकर के लोगों ने तोड़ते हुए फिरते हुए जानवरों की तरह खूब खाया जितना खा सकते थे उतना खाया जितना हथरात बखेर सकते थे उतना बखेरा जितना हथरात बेकद्री कर सकते थे अल्ला की रिस्त की उन लोगों ने बेकद्री की ऐसे निकाहों को दुनिया में याद नहीं रखा जाता है आप कैसे मज़ रहे हो बड़ा साजो सामान मिल जाए तो उन निकाहों को दुनिया की तारीख में याद रखा जाता है आप क्या समझने हैं? बड़ी गारी मिल जाए तो उन निकाहों को दुनिया की तारीख में याद रखा जाता है मैं बड़ी सिंबेदारी से तुभे बताना चाहता हूँ दोलत वाले निकाहों को दुनिया की तारीख में याद नहीं रखा जाता बलके वो निकाह जो गुर्वत में हुए वो निकाह जो तंग दिश्टी में हुए वो निकाह जो दीनदारी की वज़े से हुए वो निकाह जो तक्वे की वज़े से हुए वो निकाह जो परहेज़कारी की वज़े से हुए वो निकाह जो सच्दों की वज़े से हुए वो निकाह कल भी सिंदा थे आज भी सिंदा है और क्यामत तक सिंदा रहे सुभान अल्ला, सुभान अल्ला, सुभान अल्ला, जन्दा अबार क्या क syntes, माशा-ल् commencé, सइर भाई, दुन्हाजा, में ऑख वा लें, तुबाराiper, प्योदिया कि आर ज्वाराइख वर्णियार। आमीन, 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 कोई टारिख में एकनी और इसा हभी हुआ जिसमें पीच में कोई बीचो लिया निकारों वेस्ट बेवल्टरम टीज में सब्सक्रिक्राइब अविट्र सिद्धार हम ऑन्ण विद्षागों टेस्धाइब लिए निपाकर रहे लिए लिural और तुर्म यहाइब करो अधरात पीछ में कोई ऐसा भी चौल याने जिस ने आकर कर ये कहा हो इस मिलेगी हजरात निकाह करो पीछ कोई ऐसा हज़राद वो नहीं पिछोलिया नहीं जिसने आकर के ये कहा हो कि हर्चीज बिरांडेड मिलेगी अल्लग की कसम ऐसा निकाह हुआ कि जिस निकाह होने का सबब सिव एक दर्या में बहता हुआ सेब बन गया अब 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 अज़राद सोच रहे होंगे दर्या में बहता हुआ सेब कैसे निकाह होने का जर्या बन गया लोग जो बलान करते हैं ये हज़राद उनका अपना तखयूल है उनकी अपनी फिक्र है उनका अपना नजरिया है उनकी अपनी पढ़ी हुई तारीख है लेकिन जो मैं तुम्हें सुनाना चाहता हूँ वो भी सचे दिल के साथ में सुनो पहता हुआ स्जव दर्या में पूँचा और ओर नोजวान पुँच गया हदरत इ अब्दुल्ला सुमाई के बाग में तुम्हारे बाग का सेव था पहता हुआ तर्या में जा रहा था मैंने उठा करके खा लिया तुम अगर चाहो गलती को माफ कर दो और तुम अगर चाहो तो बदले में कुछ काम ले लू क्योंके छेव तुम्हारे बाग का था इजासत ढूरे है एक्तियार ढूरे है तसुम्हारा है जैसे चाहो वैसे काम कर लो अल्लह की कस्म जब ये कहा गया था अब्दुल्ला सुमाई ने सर से ले करके पैर तक देखा सेब तो आज तक बाग में बहुत गिरेते खाने वाले भी ना जाने कितने थे लेकिन इस तरह से नसरे छुका करके आज तक कोई नौजवान आया नहीं था जी बेशब मेरे और तुभारे यहां पर तो ये रोड चल ला है जब गन्नों की ट्रालियां चलेंगी ना तब देखना मडन है मडन में ही नहीं बलके आप अस्मोली तक जाकर के देखना के हालत क्या होती है यहां पुर्बो जवार में जाकर के खेतियां देखो चनो की खेतियां मुंफली की खेतियां लोगों ने इसलिए करना बंद कर दिया कि चुड जाती ती चोड़ी हो जाती थी तुम्हें पता नहीं है बहुत से गिसम की खेतिया लोगों ने इसी लिए करना बंद कर दिया कि अधरात उन खेतों में चोड़िया हो जाती है ये मेरे और आप अधरात के मौशरे की हालत होती चली जा रही है अब्दुल्ला सुमाई के जमाने में भी तो ऐसे लोग होंगे जो बगहर इजासत के खा लेते होंगे बगहर इजासत के सेव तोड़ लेते होंगे बगहर इजासत के सेवों को चुरा करके ले जाते होंगे ऐसे लोग होंगे यकीन होंगे लेकिन अब्दुल्ला सुमाई की बारगाह में आकर के जब नौजवान ने कहा था सरकार तड़िया में बेहता हुआ सेम मैंने उठा करके खा लिया यकीनां वो तुम्हारे बाफ का सेम है चाहें बदले में खिद्मत करा लो चाहें माफ कर दो इक्तियार तुम्हारा है अब दुल्ला सुमाई ने सर से ले करके पैर तक देखा और देखा भी किसे अधराज जो जवानों में अपनी मिसाल आप है पाकिस्गी में अपनी मिसाल आप है हया में अपनी मिसाल आप है तहारत में अपनी मिसाल आप है अल्लह की खिसम वो सिर्फ पाक नई बलके अल्लह ने उसे सरापा पाक बना कर पैदा किया है शूल्ले सूने तमच्छ के साथ में हसानी साथ सुनो जल्डी से के दो सुभवाने लगा या तमारे ना पेहkellों करween गा सुभवाने लगा मैं भी सुभवाने लगा अदूत पेहले लगा सुने तमारे लो कोई बात ने बिचारे कमजोर आद्मी पर्वर्दिकार आल वस्रात मेसीद खुबत अता फर्माए या इरादर छोड़ दू माई जल दिस इसका मतलब यह कि बेचैनी से शिद्ध के साथ इंतिजार कर रहे हैं कि गुफदुगो को खत्म किया जाए लेकिन मुझे भी वाकिया मुकम्मल करना चाहें कितने ही भी सोलो आप यहां पर बैठने के बार यूट्यूब चैनल चला है लाइव अगर चला रहे हो तो थोड़ा सा काट देना क्योंकि महफिली ऐसी है जहां पर तमाम लोग अपने बैठे हुए है और जहां अपने होते हैं तो बीच में कभी न कभी इस तरह की गुफटगू आही जाती है हमारी जमात के बहुत जादा जिम्मेदार आलिमेदीन है यह तो दोस्तों का मामला होता है तुम्हें पता नहीं दोस्तों अगर बूर्बंभी हो जाए तो दोस्ती वाली जो आदत होती है वो खत्म नहीं होती वो हमेशा बाकी रहती है दोस्तों तो दोस्तों हुआ करते हैंना माईक के सामने कह रहा हू headquartersा हूँ हरा हूँ हरा आथ है करके पैर तक नोजवान को देखा अपनी मिसाल आप है नोजवान और देखने के बाद में कहा था माफी नहीं दी जाएगी पहले मेरे बाग की खिद्मत करो अजरात बाग की खिद्मत पर मामूर कर दिया गया वक्त गुजड़ता रहा पताने बाले बताते हैं दिन नहीं बलके सालों गुजर गए और जब सालों गुजरे और जाने का वक्त आ गया तो अब्दुल्ला सुमाई की बारगाह में आने के बाद नोजवान ने कहा था सरकार अगर मैंने बाग की खिद्मत मुकंबल कर दी हो तो अब खर जाने की इजासत दे दो عبداللہ سومئی کہتے ہیں अभी अजासत नहीं मिलेगी अभी तो आखरी शर्ट बाकी है रुए समीन पर ना इससे पहले कोई निकाँ ऐसा हुआ और हज़रात ना इसके बाद कोई निकाँ ऐसा होगा अब हज़रात कहेंगे कैसा निकाता बेमिस्रो बेमिसाल निकाता जानते हो क्या कहाता अब्दल्ला सूमई न एक शर्ट बाकी है नोजवान जाने की अजासत मिल जाएगी घर पर भी जा सकते हो और मेरी बाकी जो तुम खिद्मत कर रहे हो इस खिद्मत से भी मैं तुम्हे सुखदोश कर दूँगा इससे भी तुम्हे छुटकारा मिल जाएगा लेकिन सुनो मेरी एक शर्ट है मेरी एक बेटी है और बेटी भी कैसी जो पईरो से चल नहीं सकती है हातों से पकड़ नहीं सकती है आँखों से देख नहीं सकती है कानों से सुन नहीं सकती है उस मेरी बेटी से तुम्हे निकाह करना पड़ेगा बताओ नोजवानो मेरे और तुम्हारे मौशरे में क्या ऐसी हसरात लग्की से कोई निकाह कर सकता है दुनिया के अंदर लेकिन जैसे ही अब्दुल्ला सुमई ने कहा था नो जबान मेरी बेटी ऐसी है जो पैरों से चल नहीं सकती अकानों से थुल नहीं सकती हाथों से पकड़ नहीं सकती है तो जानते हो अब्दुल्ला सुमई ने जब ये कहा था मेरी उस बेटी से तुम्हे निकाह करना पड़ेगा उसके बाद ही तुम्हें बाक्स से जाने की अजासत मिलेगी हदरते अबु साले ने सुना और सुनने के बाद में कहा था अब्दुल्ला सुमाई सुनो मैं तुम्हारी इस शर्ट को भी कबूल कर रहा हूँ ऐसी तुम्हारी बेटी से भी मैं निकाह करने के लिए तयार हूँ मैंने कहा था अबु साले एक बात तो बताओ ऐसी लल्की से निकाह कौन करता है कि तुम ऐसी लल्की से निकाह करने के लिए तयार हो गए अबुल्ला सुमाई जवाब अबु सालिख जवाब देते हुए नसर आते हैं क्या बताओं मैं तुमें एक अल्ला वाले की जो सिंदगी गुसरती है वो दुनिया को देखकर फैसले नहीं करता बलके वो आखिरत को देखकर फैसले करता बुसाले का जो ये फैसला है दुनिया को देख कर नहीं है बलके आखिरत को देखने के बाद ये फैसला किया गया है अच्छा मैंने कहा था अब्दुल्ला सूमई एक बात बताओ अगर तुम्हें निकाही करना था तो पहले ही रोज कर दे तू तक्रीबन बारा साल तक तुम्ने बाग में रख लिया उसके बाद तुमने शर्ट को रखा कि मेरी बेकी से निकाह कर लीजी जो माजूर है पैरों से चल नहीं सकती, हातों से पकड़नी सकती, हसरात कानों से सुननी सकती आँखों से देखनी सकती, अर्दुल्ला सूमई कहते हैं तुम्हें क्या पता है मेरी सिंदगी मुस्तफा के घुलामों के लिए नमूना है नमूना आइडियल है आइडियल मैंने अबु साले को अपने पास इसलिए रखा कि मैंने अबु साले को बड़े करीब से देखा उसकी रातों को भी देखा उसके दिन को भी देखा उसकी जल्वतों को भी देखा उसकी अबादत को भी देखा उसकी रियासत को भी देखा उसके शुक्र को भी देखा उसके सब्र को भी देखा उसके सच्दों को भी देखा उसके रुकुआत को भी देखा बारा साल तक मैं देखता रहा और बारा साल तक देख रहे के बाद अब्दुल्ला सुमाई के दिल ने ये कहा था मेरी बेटी के लिए इससे बेहतर लड़कार हुए जमीन पर कोई दूसरा हो ही नहीं देखा हदरा जाइदा देखने के बाद होता है कारोबार देखने के बाद में होता है दुनिया के अधरा साजो सामान देखने के बाद में होता है लेकिन अल्लह वालों के यहां पर फैसला सामने वाले की जिन्दगी उसके लेलो नहाद उसका किरदार उसका अखलाग देखने के बाद फैसला होता है क्योंके जिसे मैं और तुम तलाश कर रहे हो वो फना होने वाली चीजे है और जिसे हमारे अकाबिरीन ने देखा है वो हमेशा बाकी रहने वाली चीजे है हमेशा बाकी रहने वाली चीज़े दोलत खत्म हो जाती है खुसन खत्म हो जाता है जाहो जलाल खत्म हो जाता है माईक वाले अफलातून भाई आँगे अफलातून भाई माईक वाले हैंगे के नहीं हैंगे अच्छा इनका नाम सुनने के बाद ऐसा लगता है क्या नाम फिरोज बाई चले गए अच्छा अफलातून बाई चले गए अफलातून नाम सुनने के बाद फिरोज में कदर गनीमत है अफलातून सुनो तो ऐसा लगता है जैसे कोई माईक माश्टर ना हो बलके कोई फलसफी हो या मंतिक का कोई इमाम हो या इल्म कलाम का कोई माहिर हो इसा लगता है अफलातुन नहम सुने के बाद में हज़रात फिरोस में तो फिर भी गनीमत है और फिरोस तो फिरोस होता है ना अब आई एक दो मिनट की और गुफटगों सुनिए उसके बाद मैं मैं अपनी गुफटगों को खत्म कर रहा हूँ अबुसाले की जिन्दगी को बड़े करीब से अब्दुल्ला सुमाई ने देखा तब अपनी बेटी से निका किया और निका होने के बाद में जब हुचराए अरुसी में पहुचेते ना जानते हैं कौन हजरत अबुसाले और वहां जाकर के देखा तो लड़की के जो अवसाफ बयान किये गए थे उन में से एक भी नहीं था लड़की के अंदर ये कहा गया ता लड़की माजूर है लेकिन लड़की तंदरुस्त थी ये कहा गया ता देख नहीं सकती लेकिन लड़की की निगाहें क्या थी अल्ला की पसम नजरे देखो तो ये वही तो चहरा है ये वही तो सरापा है हजरात ये वही तो खांगान है जिसके बारे मेरे मेरे इमाम इमाम इश्क औ महबत इमाम अहमद रजाखा कहते है तेरी नसले पाक मैं है बच्चा बच्चा नूर का तुहां इने नूर तेरा सब घराना नूर दा जब पबे मिस्वाद हो बेहस्राद और हद्राद उसकी मा बेमिस्वाद हो तो ल्लá के खस्म उनके शिकम से पैदा होनेवाला बच्चा भी घुस नहीं होता बलए के घुस अखवास हो वाव वाव सुभान ला बाप अच्छे तलाश करो लड़के दीनदार ढूंडो दूलते खत्म हो जाती है लेकिन दीनदारी कभी खत्म नहीं होती है दुनिया से शुरू होती है कबर में भी साथ मैदाने महशर में भी साथ ऐसी चीज़ को क्यों ढूल तलाश कर रहे हो जो हजरात तुम्हारे रिस्क के रास्ते में भी रुकावट में बने एकाईर लाहूती उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में खोता ही एक चराख इश्क से जलते गए कितने चराख खाक का हर्जब रमाहो का कशा बनता गया मया के लाही चला था जानी बे मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवा बनता गया जिसको ठुकराती है मौझे वो कनारा तु है चर्ख उमीद का तूटा हुआ तारा तु है बेकसों से ये कहेंगे सरे महशर सरकार ऐ गुनाहदार इधर आ के हमारा तु है आवाजों से आवाज में लाएं और हजरात कल्मा शरीफ पढ़े बावाज बलंद ला इलाह इल्लाहु मुहम्मद और गसूर लाहु ये किसा लतीफ अभी ना तमाम है जो कुछ मया हुआ वो आगाज बाब था खुब की सेरे चमन फूल चुने शाद रहे बागबा जाता हूं में गुल्शन तेरा आबाद रहे मेरी तस्वीर के ये नक्ष जरा गोर से देख इसमें कहत की तारीख नजर आएगी बुजूगा तेरे जहन के गुंबद में राद दिन जिसको ना तू भुला सकी वो गुफ्त को हूं है आमीन अस्तग्फिर ल्लाह रभी मिन कुल जंबिवा तू बिली असलाम अलीकुम वरह्मतुल्ह